डेब्यू से पहले जाहनवी कपूर ने इंस्टाग्राम से डिलीट की थी प्राइवेट पोटोज, खुद किया खुलासा श्रीद देवी और बोनी कपूर की बेटी जाहनवी कपूर की डेब्यू फिल्म धड़क जल्द ही रिलीज होने वाली है धड़क से राट की हिंदी रिमेक है, फिल्म के ट्रेलर को दशकों ने पसंद भी किया है और जल्द फिल्म के रिलीज का इंतरदार कर रहे है इस बीच जाहनवी कपूर ने हैरान कर देने वाला कंपेशन किया है जाहनवी कपूर ने बताया कि धड़क के देवियू से पहले मैंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट की प्राइवेट दस्वीरों को डिलीड किया था उसके बाद मैंने अपना अकाउंट पब्लिक किया एक लीडिंग मैक जीन को दिये इंटर्वियू में जाहनवी कपूर ने बताया कि पहले मेरा अकाउंट प्राइवेट था लेकिन बाद मैं मुझे इसे पब्लिक करने की जरूरत महसूस हुई बता दें धड़क में जाहनवी कपूर के काम को लेकर सबकी नजरे हैं अब चुdal की जाहनवी, श्री देवी की बेटी हैं ऐसे में फैंस उनसे श्री देवी की तरहे एक्टिंग की उम्मीद करते हैं देखना यह है कि श्री देवी की बेटी एक्टिंग के मामले में किस तरहे अपनी फैंस फॉलोइंग बनाती हैं धड़क साल 2016 में आई नागराज माउन जुले की मराथी ब्लोकबस्टर फिल्म सेराट की हिंदी रिमेक है धड़क में जाहनवी के साथ शाहिद कपूर के भाई इशान खटर नजर आ रहे हैं फिल्म अगले महीने 20 जुलाई को रिलीज होगी फिल्म में वाड़ी वेका ग्राउंड पर बनी है तीन मिनट के ट्रेलर में रोमांस, आक्शन, थोड़ी सी कॉमेडी और नए स्टार्स के लोग पर काम किया गया है अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या भारी चक्का चौन्द के बीच रिलीज होने जा रही धड़ग से राड़ जैसा ही जादू भिखेर पाएगी